हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? होप आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज मेरा व्लॉग आ गया है, बहुत दिनों के बाद मेरा व्लॉग आ रहा है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करते जाना। मेरे थ्री तीन हज़ार सब्सक्राइबर भी पूरे हो चुके हैं, उसी उसकी भी मुझे बहुत खुशी है। आप लोगों लोगों का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ। तो आज मेरा युवान हो गया है, मेरा छोटा बेटा है युवान, उसका पाँच साल का वो हो चुका है, तो उसी की खुशी में और उसका बर्थडे भी है, तो इस खुशी में मैंने ये छोटी सी पार्टी रखी, छोटे छोटे बच्चे बुलाए हैं, छोटा सा सेलिब्रेशन करना था। और ये देखिए डेकोरेशन थोड़ा सा अच्छा हो गया था। एक हमारे पास रहती है मेरे फ्रेंड की बेटी, वो उनने ये डेकोरेशन किया है। आप बताइए कैसा लगा आपको ये डेकोरेशन? और छोटा सा ही करा है, इतना ज़्यादा नहीं करा। आ, तो बच्चे अभी बैठे हुए हैं, इनको भी रेडी करना है। मुझे काफ़ी काम फैला हुआ है। जिस दिन बर्थडे या कुछ प्रोग्राम होता है घर में तो बहुत ही ज़्यादा फैलता है, आपको पता ही होगा। और बस कुछ खाने पीने की तैयारियां करनी थी। इधर मैंने यहाँ पास्ता बनाया था एक, और बेसन के पकोड़े, मतलब ये ब्रेड पकोड़े बनाए थे कुछ, क्योंकि युवान की तबीयत ठीक नहीं थी तो मुझे बाहर से कुछ ऑर्डर नहीं करना था। और क्यों मैंने केक भी घर पर ही बनाया है, घर पर ही, और थोड़ा फलार भी बनाया था। आज मेरा व्रत भी था, नवरात्रि का पहला दिन था और बहुत टायर्ड भी हो गई थी। युवान को मंदिर भी लेके जाना था, उसको मंदिर में भी ले गई थी। और उसके बाद मुझे रेडी होना था, अभी बच्चों को भी रेडी करना है, भगवान का दिया बाती भी करना है, तो मैं बस लगी पड़ी हूँ। और मैं सोच रही थी पहले बर्थडे स्टार्ट करने से पहले बच्चे आ जाएं, उससे पहले इनका भोग वोग लगा के दिया बाती करके मैं फ्री हो जाती हूँ। तो यहाँ मैंने नवरात्रि के माता रानी को ऐसे ही मैंने बिठा ला है, उनका दिए दिया बाती कर देती हूँ। ऐसे मैंने ज़्यादा कलश स्थापना नहीं की है इस बार, ऐसी नॉर्मली मैं पूजा कर देती हूँ। अगर आपसे नहीं हो पाए तो आप नॉर्मल भी इस तरह से पूजा कर सकते हैं, आप इस तरह से माता रानी की, और नहीं तो तुलसी में भी इस तरह से बिठा के एक लोढ़िया टाइप से उस तरह से भी पूजा कर सकते हो। हाँ, क्यों मैं छोटी थी तब मैं इसी तरह से करती थी ऐसे। और ये माता रानी हैं। और आप लोग किस तरह से करते हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और मैं तो ऐसी सिंपल से ही कर देती हूँ और मुझे कुछ इतना आता नहीं है, जैसे हो जाता है वैसा मैं कर लेती हूँ। और आप लोग कैसे हो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और बर्ड बच्चों को देखिए मैंने रेडी कर दिया है। उसके बाद मैंने बनाई थी इनके साथ एक रील, वो भी मेरे यूट्यूब चैनल पे आ जाएगी।
ये रील बनाई थी मैंने बच्चों के साथ, क्योंकि मुझे लग रहा था कि एक होना चाहिए बर्थडे का रील वगैरह। तो इस तरह से मैं रील भी डालती हूँ, इंस्टाग्राम पर भी मेरा चैनल है, फेसबुक पर भी मेरा चैनल है, तो मैं हर जगह अवेलेबल होती हूँ, पर वीडियो कंटिन्यू नहीं हो पाती है मेरी। छोटे बच्चे हैं तो काम का लोड थोड़ा सा हो जाता है। आप मुझे सपोर्ट करिए, तो आप मुझे बताइए मुझे रेगुलर रखनी है कि नहीं। मेरे तीन हज़ार सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं, मुझे इस बात की भी बहुत ज़्यादा खुशी है। बच्चे थोड़े थोड़े आगे हैं, बच्चे इंजॉय कर रहे हैं, डांस कर रहे हैं। मैंने वॉइस ओवर नहीं किए क्योंकि कॉपीराइट तुरंत आता है इस पर। मैं सोचती हूँ कि जितना हो सके कम से कम कॉपीराइट क्लेम आए। और बच्चे बड़े खुश हैं, कैप वगैरह लगा लोगों के, मतलब युवान आज खुशी युवान की देखी नहीं जा रही है। उठते ही बोल रहा था आज तो सुबह कि आज तो सुबह होगी मम्मी, मेरा बर्थडे स्टार्ट हो गया है। बच्चों की छोटी छोटी खुशी में ही अच्छा लगता है ये बर्थडे। बर्थडे का केक अभी नहीं कट हुआ है, बच्चों की ऐसी ही मैंने वीडियो बनाई थी, क्योंकि बच्चे फिर एकदम से झपट करते हैं केक के ऊपर और सारा सत्यानाश करके रख देते हैं, इसलिए मैंने ऐसी इनकी वीडियो एक छोटी सी बना ली थी। और और आप लोग बताइए आपको इस पूरी वीडियो में क्या चीज़ अच्छी लगी और क्या अच्छी नहीं लगी, वो भी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ। और प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए। आप लोग बहुत, आप लोगों के सपोर्ट से ही मैं इतना ऊपर आई हूँ। मैं चाहती हूँ कि मेरा चैनल और ग्रो करे और आप लोग मेरे युवान को आशीर्वाद भी दें अपना। और उसका पाँच साल उसके कंप्लीट हो चुके हैं, अभी वो सिक्स ईयर में और आ जाएगा, सिक्स टर्न होगा, मतलब फाइव का कंप्लीट होके। अभी केक कट करने के बाद बच्चों का स्नैक्स वगैरह भी हो जाएगा। और ये सारे बच्चे हैं, बच्चों के साथ खेलते, मतलब इनके साथ के ही बच्चे इनवाइट किए थे, छोटे-छोटे बच्चे हैं, तो बहुत ही अच्छा लगा इस तरह से सेलिब्रेशन करके। और ये देखिए बच्चे अब खाने में इंजॉय कर रहे हैं अपना। सबको फ्रेंच फ्राइज़ ज़्यादा पसंद थे तो मैंने फ्रेंच फ्राइज़ भी बनाए थे, पास्ता था और ब्रेड पकौड़े थे, कुछ चॉकलेट्स और जूस थे और ज़्यादा कुछ नहीं था <laughs> क्योंकि इनके पापा नहीं थे युवान के, वो देर से आने वाले थे, तो सारा कुछ मैनेज मैंने ही किया था। कैसा लगा आपको मुझे कमेंट में आप ज़रूर बताएँ। उसके बाद ये युवान देखो कैप खोल ही नहीं रहा है, कैप लग पहन के ही खा रहा है। फिर उसके बाद बच्चों ने खा पी के पचाना भी स्टार्ट कर दिया। इस तरह से लगे हैं तो सब अपने अपने उसमें कि हाँ पर जंप करने, डांस वांस तो कुछ करना है नहीं इनको, आधा अधूरा खाया है आधा अधूरा फेंका है, इस तरह से ही करते हैं बच्चे। पर बच्चों की खुशी में ही अपनी खुशी होती है। चलो कैसा लगा आपको वीडियो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। Thank you, bye bye, मिलते हैं अगले वीडियो।